भारत देश में एक बार फिर से काफी ज्यादा तेजी से हुंकार भर रहे हैं ssr के फैंस की न्याय की। जी हाँ, उन्नीस महीने गुजर गए हैं और न्याय की मांग अब भी जारी है। Justice for SSR. Sushant Singh Rajput मामले में एक बार फिर से बड़ा सवाल खड़ा हुआ है। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन सवाल। पार्टी को लेकर खुले हैं राज, नेता के बेटे का नाम सामने आ रहा है। इसके अलावा डॉक्टर से सुशांत सिंह राजपूत की आखिरी कॉल, अपने बेस्ट फ्रेंड को आखिरी कॉल और तो और सुशांत सिंह राजपूत का पार्टी में शामिल होना, उनके प्रोजेक्ट्स को लेकर कई खुलासे होना, कई बातों की तरफ इशारे करते हैं। सीसीटीवी फुटेज को लेकर भी हो रहा है हंगामा कि अचानक से सीसीटीवी फुटेज क्यों ऑफ किया गया, सीसीटीवी कैमरा क्यों ऑफ किया गया। तभी तमाम सवालों की वजह से एक बार फिर से सीबीआई इन्वेस्टिगेशन पर सवाल खड़े हुए हैं। नमस्कार, देख रहे हैं आप NEXT9NEWS और मैं हूं आपकी होस्ट तृप्ति, लेकर आई इस वक्त ये बड़ी खबर। सुशांत सिंह राजपूत मामले में फिलहाल की नई अपडेट क्या कहती है, जरा देखिए इसके लिए स्पेशल रिपोर्ट।
sushant singh rajput case में अब एक और नया अपडेट आया है। जी हां, इस वक्त बड़े अखबार ने ये खबर छापी है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में एक स्टनिंग डिस्क्लोजर हुआ है इवेंट डेज के सीक्वेंस को लेकर। जी हां, सुशांत सिंह राजपूत के निधन से ठीक पहले हुए इवेंट डेज के सीक्वेंस को लेकर स्टनिंग डिस्क्लोजर हो चुका है। हम आपको बताना चाहेंगे तीन ऐसे सवाल खड़े हुए हैं। मिनिस्टर के बेटे प्रेजेंट थे सुशांत की पार्टी में। इसके अलावा दूसरा सवाल है कि पार्टी अगर मेजर फ्रैकास में एंड हुआ तो क्यों, मिनिस्टर का बेटा क्यों प्रेजेंट था सुशांत की पार्टी में। तीसरा सवाल, सीसीटीवी मिस्टीरियसली क्यों स्विच ऑफ किया गया था अचानक से। सुशांत सिंह राजपूत के मिस्ट्री को लेकर सवाल खड़े किए गए हैं और इस पर अब ये खुलासा लगातार सोशल मीडिया पर सुशांत के नाम को ट्रेंड में लेकर आया है। जस्टिस के लिए मांग एक बार फिर से हो उठी है। जी हाँ, सुशांत के निधन के बाद 19 महीने में सीबीआई लगातार चुप्पी बना रही है और इसलिए लोग फिर से हंगामा खड़े कर रहे हैं। सुशांत के निधन के बाद की कहानी फर्स्ट सामने लाने की कोशिश की जा रही है। जी हाँ, 9 फरवरी की पार्टी के बारे में सवाल खड़े किए जा रहे हैं। सवाल कुछ इस तरह से खड़े किए गए हैं। सुशांत सिंह राजपूत के अनरिलीज फिल्म को लेकर, कंप्लीशन को लेकर रूमी जाफरी ने स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बताया था बीते साल 28 अगस्त को, और वो स्टेटमेंट सामने लाया गया कि एक प्रोजेक्ट में वर्क कर रहे थे रूमी जाफरी सुशांत सिंह राजपूत के साथ और उसे वो बनाना चाहते थे, आखिर वो बन क्यों नहीं पाया, ये सवाल खड़ा हुआ। लास्ट को सुशांत सिंह राजपूत का एक प्रोड्यूसर के साथ था न्यू फिल्म के लिए, रे रिकॉर्ड्स जो है बता रहे हैं। इसके अलावा रमेश तौरानी ने सुशांत सिंह राजपूत से 13 जून को न्यू प्रोजेक्ट के बारे में बात की थी और इसलिए सुशांत सिंह राजपूत की फीलिंग को लेकर सवाल खड़े किए गए हैं। इसके अलावा फाइनल कॉल महेश शेट्टी से था sushant singh rajput की तरफ से और फाइनल कॉल को आंसर नहीं किया गया था महेश शेट्टी की तरफ से, ये स्टेटमेंट आया है। पवित्र रिश्ता में को स्टार थे महेश शेट्टी sushant singh rajput के, जिन्हें सुशांत ने कॉल किया था, लेकिन वो कॉल नहीं उठा पाए थे एक बजकर इक्यावन मिनट पर रात को। और इसके बाद सुशांत को उन्होंने कॉल बैक किया। सुबह उठते ही महेश शेट्टी ने सुशांत को आठ बजकर तीस मिनट पर सुबह कॉल किया था, तब सुशांत ने कॉल ही नहीं उठाया था। कई तरह के सवाल है इस कॉल को लेकर भी, फोन कॉल को लेकर भयंकर खुलासे हो रहे हैं, पार्टी को लेकर भयंकर खुलासे हो रहे हैं, सीसीटीवी फुटेज को लेकर भयंकर खुलासे लगातार हो रहे हैं। Next9news से तृप्ति की रिपोर्ट।
तो इस स्पेशल रिपोर्ट के साथ अभी फिलहाल इतना ही। लौटेंगे फिर लेकर ऐसी ही तमाम तरोताजा खबरें देश दुनिया से जुड़ी हुई, भारत देश को लेकर ऐसी ही ट्रेंडिंग हर अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल Next9news के साथ और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।